जिस स्टोरी के बारे में आज मैं बात करने वाला हूं, ये आज की स्टोरी ये देश की शायद सबसे भयानक वारदात में से एक होगी। यहां पर लोग आए तो पानी की मोटर चलाने के लिए थे, लेकिन वहां पर रक्त की नदियां बह चुकी थी। जिस case के बारे में आज मैं बात करने वाला हूं, ये है शर्मा फैमिली case. इस कहानी की शुरुआत होती है राजस्थान के अलवर डिस्ट्रिक्ट से। यहीं पर एक थाना क्षेत्र पड़ता है शिवाजी पार्क। बात 2017 की है। शिवाजी पार्क के घर में एक फैमिली रहा करती थी। ये एकदम भला फूला परिवार था। इसमें बूढ़े माता पिता, इनके दो बच्चे बनवारी लाल शर्मा और मुकेश शर्मा, दोनों भाइयों की शादी हो चुकी थी। बनवारी लाल शर्मा की शादी संतोष शर्मा उर्फ संध्या नाम की महिला से हुई थी और इनके तीन बच्चे थे, अमन, हैप्पी और अज्जू। और जो छोटा भाई मुकेश था उसकी शादी कविता शर्मा नामक महिला से हुई थी और इनके दो बच्चे थे, निकी और विनय। दोनों देवरानी जेठानी कविता और संध्या सगी बहनें थी, यानी कि दो सगी बहनों की शादी दो सगे भाइयों के साथ हुई थी। बनवारी लाल शर्मा हैवेल्स कंपनी में क्रेन ऑपरेटर के तौर पर काम किया करते थे। इनकी वाइफ जो संध्या है ये ताइक्वांडो की कोच थी। ताइक्वांडो एक मार्शल आर्ट होता है। भाई मुकेश हारमोनियम और ढोलक बजाया करते थे और ये सत्संग में, जागरण में, भजन कीर्तन में ढोलक बजाने का काम किया करते थे। इनका समय अक्सर घर से बाहर ही बीता करता था। जगह जगह पर ये हारमोनियम और ढोलक बजाया करते थे। हमेशा ये शहर से बाहर ही रहा करते थे। तो कुल मिलाकर ये एकदम ठीक ठाक फैमिली थी। सब कुछ बहुत बढ़िया चल रहा था। घर में बनवारी लाल, इनके तीनों बच्चे और बड़ा वाला भतीजा, ये पांचों लोग घर के ग्राउंड फ्लोर वाले कमरे में सोया करते थे। वहीं बूढ़े माता पिता, पत्नी संध्या, छोटे भाई की पत्नी कविता और छोटा लड़का विनय, ये छत पर एक कमरा था, वहां सोया करते थे। अब दिन आया तीन अक्टूबर 2017 का। बिल्कुल सुबह सुबह का टाइम था, साढ़े पांच से छह बजे के आसपास का टाइम था। हर रोज की तरह दोनों बहनें संध्या और कविता अपने टाइम पर उठती हैं। अब इन्हें घर के सारे काम करने थे, जैसे कि बच्चों को जगाना, उन्हें स्कूल भेजना, साफ सफाई करना, खाना बनाना। लेकिन सबसे पहला काम था नीचे जाकर पानी की मोटर ऑन करना। तो सबसे पहले संध्या नीचे गई और पीछे पीछे इसके कविता भी आने लगी। जैसे जैसे ये लोग ग्राउंड फ्लोर पर आ रहे थे, इन्हें कुछ अजीब सी बेचैनी महसूस होने लगी। वहां फर्श पर लाल लाल धब्बे दिखाई दे रहे थे, साथ में पैरों के निशान भी मौजूद थे। ये निशान उसी कमरे की ओर से आ रहे थे जिसमें संध्या के पति बनवारी लाल, तीनों लड़के और उनका भतीजा सो रहे थे। संध्या मोटर चालू करने से पहले इसी कमरे में जाती है। आखिरकार फर्श पर ये धब्बे कैसे हैं? आखिरकार पिछली रात को हुआ क्या है? जैसे संध्या उस कमरे का भीड़ा हुआ दरवाजा खोलती है, इसकी रूह कांप चुकी थी। जोर जोर से ये चीखने चिल्लाने लगी, रोने धोने लगी। इसकी आवाजें सुनकर कविता भी भागकर उस कमरे में पहुंच गई। वहां का दृश्य देखकर इसकी भी हालत खराब हो चुकी थी। यह सुबह छह बजे का टाइम था। दोनों बहनें बाहर आकर चीख चीख कर रो रही थी और उस कमरे की ओर इशारा कर रही थी। अब एक अननोन व्यक्ति जब उस घर के कमरे में गया तो वो बहुत अंधेरा था, ठीक से कुछ दिखाई नहीं दे रहा था। तो उसे लगा कि किसी की तबीयत खराब होगी, तो इसीलिए इस घर की दोनों बहुएं रो रही हैं। फौरन ये भागकर लोकल डॉक्टर के पास पहुंचा, उसे लेकर ये इस घर में पहुंचा। डॉक्टर ने जब मोबाइल की टॉर्च ऑन की और उस कमरे में झांक कर देखा तो एक पल के लिए इसका कलेजा भी बाहर आ चुका था। उस कमरे में बनवारी लाल, तीनों बेटे अमन, हैप्पी और अज्जू और भाई का बड़ा बेटा निक्की, ये सभी पांचों के पांचों रक्त में लथपथ पड़े हुए थे। बनवारी लाल और अमन बेड पर थे और बाकी बच्चे जमीन पर पड़े हुए थे। डॉक्टर ने कहा कि यहां पर कत्ल हुआ है, पुलिस वालों को बुलाइए। अब यहां किसी मोहल्ले वाले ने पुलिस वालों को बुलाया। धीरे धीरे लोगों की भीड़ घर के आसपास इकट्ठा होने लगी। करीब 45 मिनटों बाद पुलिस वाले इस घर पर पहुंचे। कुछ स्थानीय लोगों ने पुलिस वालों से कहा कि बनवारी लाल और अमन की हल्की हल्की सांसें चल रही हैं। पुलिस वालों ने तुरंत एम्बुलेंस को बुलाया और दोनों को नजदीकी के सरकारी हॉस्पिटल में भेज दिया गया। मगर हॉस्पिटल में डॉक्टर्स ने उन्हें डेड डिक्लेयर कर दिया। एक घर में पांच पांच लोगों का कत्ल हो गया, जिसमें चार लड़के थे और ये आग की तरह खबर पूरे मोहल्ले में फिर पूरी राज्य में फैल चुकी थी। पुलिस वालों के हाई रैंक ऑफिसर्स के साथ साथ एफएसएल टीम, डॉग स्क्वाड की टीम भी आई और घर में सबका हाल यहां बेहाल होने लगा था। संध्या तो अपने पति और बच्चों की हालत को देखकर बेहोश हो चुकी थी। इसे भी लोकल हॉस्पिटल में एडमिट करवाया गया। पुलिस वाले और एफएसएल टीम अब घर का पूरा मुआयना कर रहे थे। कमरे में हर तरफ खून के धब्बे ही धब्बे थे, दीवारों पर छींटे लगे हुए थे, पूरा बिस्तर, बेड सब कुछ लाल रंग में रंग चुका था। फोरेंसिक टीम को दीवारों पर कुछ फिंगरप्रिंट्स के निशान मिले और कुछ सामान भी अपनी अपनी जगह से हटाया गया था और उनके ऊपर से भी फिंगरप्रिंट के निशान मिले थे। शुरुआती जांच करने के बाद बाकी तीनों बच्चों के शवों को भी हॉस्पिटल भिजवा दिया गया पोस्टमार्टम के लिए। दो शव तो ऑलरेडी हॉस्पिटल में थे ही, तो इसीलिए डॉक्टर्स की टीम पांचों का अब पोस्टमार्टम करते हैं। तो इधर पुलिस वालों ने अपनी इन्वेस्टिगेशन शुरू कर दी। आखिरकार वो लोग घर के अंदर घुसे कैसे? घर में एंट्री करने के दो दरवाजे थे, एक तो मेन दरवाजा जो कि मेन गलियारे में पड़ता था और दूसरा दरवाजा एक कमरे में खुलता था। कविता ने बताया कि सुबह जब मैं नीचे आई तो देखा गलियारे वाला दरवाजा खुला हुआ है, मतलब कि जिस तरीके से रात को इसने ये दरवाजा बंद किया था वैसे वो बंद नहीं था, तो जबकि कमरे में खुलने वाला दरवाजा लॉक्ड था। तो यहां से पुलिस वालों को लगा कि ये लोग मेन दरवाजे से ही एंटर हुए होंगे, तो इस दरवाजे पर कोई भी फोर्सफुली एंट्री का सबूत नहीं मिला, तो इसे बाहर से जबरदस्ती करने की कोशिश की ही नहीं गई, अंदर से ही दरवाजा खोला गया होगा। ऐसा सामूहिक कत्ल भी कोई अकेला इंसान कर ही नहीं सकता। पुलिस वालों को यह लगा कि यहां जरूर दो से चार लोग जरूर रहे होंगे। अब इस तरह की घटना हुई तो हमने सिर्फ चीख पुकार, बीच बचाव की आवाज भी सुनाई देनी चाहिए थी। घर की दीवार भी सिर्फ केवल एक ही ईंटों की बनी हुई थी। पड़ोसियों का यह कहना था अगर घर में कोई बातचीत भी कर रहा हो तो वो भी बात सुनाई देती है, तो कैसे पिछली रात को इन्होंने किसी भी तरह की कोई आवाज घर से आती हुई नहीं सुनी। यही नहीं, छत वाले कमरे में सो रहे बाकी फैमिली मेंबर्स ने भी कोई आवाज नहीं सुनी थी। ये घटना 2 अक्टूबर की आधी रात और 3 अक्टूबर की शुरुआती दिन के बीच में हुआ था, यानी कि सोमवार और मंगलवार के बीच में। तो घर पर बनवारी लाल का छोटा भाई मुकेश मौजूद ही नहीं था। घटना के 3-4 दिन पहले शनिवार के दिन ही ये अपने काम के चक्कर में घर से बाहर जा चुके थे। वारदात के बाद घर वालों ने इनसे कांटेक्ट करने की बहुत कोशिश की, लेकिन वो नाकामयाब रहे। यानी कि बात यह थी, जो मुकेश था वो अपना फोन घर पर ही भूल कर जा चुका था। अब यहां पर घर पर एक इतना बड़ा कांड हो चुका था और इसके बारे में उसे बिल्कुल भी अंदाजा नहीं था। पुलिस वालों के कई अलग-अलग टीम्स बनाई गई, सबको अलग-अलग काम सौंपे गए। इस घर के आसपास और आने जाने वाले जितने भी रास्ते थे सभी जगह पर लगे सीसीटीवी कैमरास को चेक करने की कोशिश की गई, लेकिन यहां पर बहुत ही ज्यादा कम कैमरास लगे हुए थे। लेकिन जितने भी कैमरे थे वो सारे कैमरों को चेक किया गया, लेकिन वो कैमरास की फुटेजेस कुछ भी काम नहीं आ पाई। उसमें कोई भी सस्पेक्ट नजर ही नहीं आया। वो ऐसे रास्ते और ऐसे एंगल पर लगे हुए थे तो कोई भी बिना कैमरे के नजर में आए वो दूसरे रास्ते से आ जा सकता था। पुलिस वालों ने पता किया कि घर वालों की कोई दुश्मनी थी, पास्ट में किसी के साथ कोई झगड़ा हुआ था, बनवारी लाल की कोई दुश्मनी या फिर कोई झगड़ा हो, अगर कोई बनवारी लाल का कत्ल होता तो समझ में भी आता कि दुश्मनी रही होगी, लेकिन यहां पर तो मासूम बच्चों का भी कत्ल कर दिया गया था, वो भी बड़ी बेरहमी के साथ। अब पुलिस वाले शर्मा परिवार की हर एक डिटेल जानने की कोशिश करती है कि यहां से कुछ सुराग उन्हें मिल सके। सन 1999 में बनवारी लाल की शादी राजगढ़ तहसील के रहने वाली संध्या शर्मा से हुई थी और आगे इनके 3 बच्चे हुए। घटना वाले दिन के अनुसार सबसे बड़ा बेटा अमन ए के ए मोहित 17 साल का था और ये इलेवेंथ में पढ़ता था। 15 साल का हैप्पी जो था वो नाइन्थ क्लास में पढ़ता था और जो अज्जू था वो सेवंथ क्लास में पढ़ता था। बनवारी लाल की शादी के कुछ साल के बाद छोटे भाई मुकेश की शादी हो जाती है संध्या की बहन कविता के साथ। मुकेश और कविता के 2 बच्चे हुए। घटना वाले दिन के अनुसार इनका सबसे बड़ा बेटा निक्की ये 12 साल का था और सेवंथ में पढ़ता था और छोटा बेटा विनय मानसिक रूप से अनफिट था, यानी कि हम मंदबुद्धि टाइप कह सकते हैं, वो माइंड से थोड़ा सा कमजोर था। तो ये सभी लोग पहले अपने पुश्तैनी घर अलवर जिले में ही आने वाले कठूमर तहसील के गांव में रहा करते थे। 14-15 साल पहले बनवारी लाल काम के सिलसिले में शिवाजी पार्क गए। यहाँ इन्हें हैवल्स कंपनी में क्रेन ऑपरेटर की नौकरी मिल जाती है। फिर ये यहीं पर ही किराए का मकान ले लेते हैं और रहने लगते हैं और उसके बाद इन्होंने आगे अपने बीवी बच्चों को भी यहीं पर बुला लिया। फिर 5-6 साल के बाद उनका छोटा भाई और उनका परिवार शिवाजी पार्क के इसी घर में आ चुके थे, साथ ही बूढ़े माँ बाप भी आ चुके थे और यहीं पर रहने लगे। अब इनका पुश्तैनी गांव में जो खुद का घर था, खेत खलियान थे, अच्छी जमीनें थी, प्रॉपर्टी थी, वो सब ऐसे ही पड़ा हुआ था। मगर उन सब की देखभाल यानी कि बनवारी लाल के चाचा जी का परिवार करते थे। पुलिस वालों को लोगों से पूछताछ में यह भी जानने को मिला, अब जो कि बनवारी लाल और उनका परिवार यहाँ आ चुका था तो सोचा क्यों ना गांव वाले जमीन का बंटवारा कर लिया जाए। अब चाचा जी अपने हिस्से की जमीन रखें और हमें अपने हिस्से की जमीन मिल जाए। इन सभी चक्करों में इसके परिवार का यहाँ गांव में आना जाना लग चुका था। बंटवारे को लेकर बनवारी लाल का अपने चाचा के साथ जमीनी विवाद शुरू हो चुका था। बात मारपीट तक उतर आई थी, पुलिस स्टेशन तक बात पहुंच चुकी थी, लेकिन गांव वालों ने जैसे तैसे इन दोनों परिवार वालों के बीच में सुलह करवा दी थी। ये बात करीब तीन चार साल पुरानी है, लेकिन जब ये पांच पांच कत्ल हुए तो लोगों में जमीनी विवाद के किस्से और चर्चे याद आने लगे। इस चीज से पुलिस वालों के सामने यहाँ इन्वेस्टिगेशन का एक एंगल सामने आया। जमीनी विवाद को ही लेकर क्या पता उन लोगों ने यह सब कुछ किया हो, तो इसीलिए यहाँ इन्वेस्टिगेशन शुरू हो चुकी थी। धीरे धीरे बनवारी लाल की पत्नी संध्या भी हॉस्पिटल में अब रिकवर हो रही थी। पुलिस वालों ने इससे भी बातचीत करनी शुरू की कि तुम्हें कुछ पता है कत्ल कौन कर सकता है कौन नहीं, किसी के ऊपर आपको शक हो। संध्या ने भी यही कहा कि इसके पति के खानदान के लोग ही यहां शामिल होंगे। पहले भी जमीन को लेकर इन्होंने बहुत मारपीट की थी। तो वैसे तो चारों बच्चे, जिसमें तीन बनवारी लाल के थे और एक भतीजा, ये सभी बस से स्कूल जाया करते थे। बड़ा बेटा अमन पढ़ाई में बहुत अच्छा था। टेंथ के बोर्ड एग्जाम में इसने बहुत अच्छा परफॉर्म भी किया था। इससे खुश होकर पिता बनवारी लाल एक स्कूटी खरीदते हैं। घटना वाले दिन सुबह में जब सभी लोग रिश्तेदार इकट्ठा हुए तब ध्यान गया स्कूटी के ऊपर कि आखिरकार स्कूटी कहां है, क्योंकि ये स्कूटी तो घर पर थी ही नहीं, कहां गायब हो गई। हर जगह पर इसे ढूंढा गया, आस पड़ोस के लोगों से पूछा गया, लेकिन किसी ने भी स्कूटी को नहीं देखा था। जब ये नहीं मिली तो पुलिस वालों को बताया गया कि वो कहीं कातिल ही तो नहीं, स्कूटी को लेकर फरार तो नहीं हो गए। अब कत्ल वाले दिन यानी कि तीन अक्टूबर को पोस्टमार्टम करने के बाद शाम को पांचों शव परिवार वालों को सौंप दिए गए। अगले दिन तक इनके पुश्तैनी गांव गारू ले जाया गया, जहां पर इनका अंतिम संस्कार किया गया। भाई मुकेश तो मौजूद नहीं थे, तो इसीलिए उस जो छोटा बच्चा था जो कि मेंटली स्टेबल नहीं था, विनय शर्मा, उसने सबको मुखाग्नि दी। पोस्टमार्टम से ऐसा लग रहा था जैसे कातिल की इनसे बहुत गहरी दुश्मनी रही होगी। बड़ी निर्ममता से यहाँ मर्डर किए गए थे। कत्ल के लिए चाकू जैसे वेपन का यूज किया गया होगा और वो चाकू भी दो धारी होगा। वो इसीलिए क्योंकि इसके वार से हड्डियां तक टूट चुकी थी। सभी के गले पर कट के निशान मौजूद थे, पीठ पर, पेट पर, दिल के पास। इधर हैरान करने वाली बात एक और सामने निकल कर आई, कत्ल से पहले ये शायद पांचों विक्टिम गहरी नींद में सो रहे होंगे। इन्हें शायद कोई नशीला पदार्थ दिया गया होगा, क्योंकि इनके शरीर पर कोई भी खुद को बचाने जैसे निशान नहीं थे, यानी कि किसी ने भी विरोध करने की कोशिश नहीं की थी। सिर्फ एक बड़ा बेटा अमन ही था, उसके बाजू पर चाकू के निशान मिले। लगा कि इसी ने ही शायद विरोध किया होगा। बाकी सभी बेहोशी की हालत में इन्हें मार दिया गया और इनके शव भी सोते हुए पोजीशन में ही पाए गए। अगर विरोध हुआ होता तो किसी और अवस्था में पड़े हुए होते। इसकी जांच के लिए डॉक्टर्स को सैंपल्स फोरेंसिक लैब भेजा गया और यहाँ जो इधर घर वाले थे इन्होंने पुलिस वालों को एक और चीज बताई कि पिछली रात को ये सभी लोग जल्दी सो गए थे और इन्हें गहरी नींद आई थी। शायद यही वजह थी कि किसी ने कोई शोर नहीं सुना था। अब पूरे परिवार को एक साथ गहरी नींद कैसे आ सकती है? कहीं सबने कोई नशाला नशीला पदार्थ तो नहीं खाया था। पिछली रात की कुछ रोटियां और दाल वगैरह ये सब बचा हुआ था। पुलिस वालों ने इन्हें लैब भिजवाया जांच करने के लिए और फिर कहीं कत्ल करने के पीछे घर के किसी मेंबर का हाथ तो नहीं है। मेन दरवाजा भी अंदर से ही खोला गया था। पुलिस वालों की एक टीम ने स्कूटी को भी ट्रेस करना शुरू कर दिया था। इसी दौरान किसी ने पुलिस वालों को खबर दी कि रेलवे स्टेशन के पास मंडी रोड अलवर में एक लावारिस स्कूटी खड़ी हुई है। पुलिस वालों ने उसे कब्जे में लिया और घर वालों को दिखाया। यह स्कूटी SHARMA FAMILY की ही थी और स्कूटी के ऊपर रक्त के कुछ धब्बे लगे हुए थे और हाथ के धब्बे थे। हैंडल पर जरूर फिंगरप्रिंट्स भी होंगे। तो पुलिस वालों ने इसे फोरेंसिक लैब में भिजवाया। पुलिस वालों ने मंडी मोड़ पर लगे सीसीटीवी कैमरास को भी चेक किया, आखिरकार किसने यहां पर स्कूटी को पार्क किया था। तीन अक्टूबर की सुबह अर्ली मॉर्निंग यानी कि एक बजकर अड़तालीस मिनट पर स्कूटी पर सवार यहां पर दो लोग आते हैं। एक मंडी मोड़ पर ही उतर जाता है और यहां पर एक टंकी लगी हुई थी। उस आदमी ने वहां पर अपने हाथ पैर धोए, मुंह धोया और उसके बाद दूसरे वाला स्कूटी को ले जाकर एक दीवार के पीछे लवारिस छोड़ देता है। फिर ये भी टंकी के पास आया और अपने हाथ पैर धोने लगा। इसके बाद दोनों यहां से कहीं गायब हो गए। अंधेरे की वजह से साफ-साफ इनका चेहरा भी नहीं दिख पाया। स्कूटी पर अलग-अलग तीन फिंगरप्रिंट्स पाए गए और ये तीनों ही फिंगरप्रिंट्स मौका वारदात पर जो फिंगरप्रिंट मिले थे वहां से मैच हो गए। लेकिन वारदात वाली जगह पर एक और फिंगरप्रिंट था जो कि चौथा फिंगरप्रिंट था, उसका किसी से भी कोई मैच नहीं मिला। इससे पुलिस वालों ने अंदाजा लगाया कि इस कत्ल में जरूर चार लोग शामिल हैं, यानी कि ये चौथा वाला कोई घर का ही मेंबर है। पुलिस वालों को अब घर पर भी शक हो ही रहा था क्योंकि वो गेट जो था वो अंदर से ही खोला गया था और जो बनवारी लाल का छोटा भाई मुकेश था उसका भी कुछ अता पता नहीं था। पुलिस वालों का शक उस पर भी गया कि वहीं कोई कत्ल करके तो भाग नहीं गया, इसीलिए वो आ नहीं रहा है। बनवारी लाल की पत्नी संध्या पर भी पुलिस वालों का शक जाता है। अब जिन जिन पर भी शक गया उन सभी की कॉल डिटेल्स निकाली गई, लोकेशन चेक की गई और ये सारा कुछ एक हफ्ते के अंदर अंदर ही चल रहा था। कई सारी टीम्स लगी हुई थी। सीडीआर की जांच करते करते पुलिस वालों को संध्या के फोन में एक अननोन नंबर मिला। इस नंबर से संध्या की दो महीने पहले बहुत ज्यादा बातचीत चल रही थी, लेकिन इसके बाद से अचानक बातचीत बंद हो चुकी थी। अचानक ये नंबर किसका है, पुलिस वालों ने इस नंबर को अपने रडार में रखा और इसकी डिटेल निकालने लगे। ये नंबर हनुमान प्रसाद जाट का, जो कि जैक नाम का एक आदमी है, इसका नंबर था। अब पुलिस वालों ने इस आदमी का पता किया। घटना वाले टाइम की इसकी लोकेशन भी चेक की गई। यहां से कहानी एकदम पलटने वाली थी। हनुमान, जिसका नाम रियल जाट है, वो 2 अक्टूबर 2017 की रात साढ़े दस बजे और फिर एक बजे से दो बजे के बीच बनवारी लाल के घर के आसपास ही देखा जाता है। यहीं से ही पुलिस वालों को एक लीड मिल चुकी थी। जैक का पता किया गया। ये आदमी उदयपुर का रहने वाला था। पुलिस वालों की एक टीम उदयपुर भेजी गई, वहां से जैक को उठाया गया और यहां से बनवारी लाल शर्मा की पत्नी संध्या शर्मा को भी उठाया गया। इसका पति और तीनों बच्चे चले गए, सब कुछ खत्म हो गया, इसकी जिंदगी बर्बाद हो गई। अब ये कहां जाएगी? लेकिन जब इसके सामने जैक को लाया गया तो ये टूट जाती है, घबरा जाती है। जैक और संध्या ने ही दो सुपारी के लोगों के साथ मिलकर संध्या के पति, तीनों बच्चों और भतीजे का कत्ल कर दिया था। यह सुनकर हर कोई दंग रह चुका था। आखिरकार एक मां अपने बच्चों के साथ ऐसा कैसे कर सकती है? और यहाँ संध्या एक महत्वाकांक्षी लड़की थी, इसे लग्जरियस लाइफस्टाइल जीने का बहुत शौक था। महंगे कपड़े, गाड़ी, शॉपिंग करना, इन सब का बहुत शौक था। लेकिन इसकी शादी हुई एक लोअर मिडिल क्लास फैमिली में, जहां पर घर के खर्चा भी बहुत मुश्किल से निकलता था। तीनों बच्चों के जन्म के बाद यहाँ जिम्मेदारी और बढ़ चुकी थी और ये जो पति बनवारी लाल शर्मा था, ये फैक्ट्री में काम किया करते थे। संध्या ने सोचा कि ऐसे कब तक चलेगा, ये कब अमीर बनेगी। फिर इसने टाइक्वांडो सीखने का फैसला किया। कहीं से इसे आइडिया आया होगा। फिर ये पहले तो टाइक्वांडो की ट्रेनिंग लेती है, फिर ये खुद उसकी कोच बन जाती है। बाद में अलवर के लोकल बच्चों को ये ट्रेंड करने लगी, कोचिंग देने लगी। टाइक्वांडो के अलग अलग टूर्नामेंट्स भी हुआ करते थे। संध्या बच्चों को लेकर वहां पार्टिसिपेट भी किया करते थे। इसके द्वारा ट्रेंड हुए बच्चे तो नेशनल लेवल तक खेल चुके थे। अब ये अपने पति के साथ साथ घर का खर्चा उठाने लगी थी। सब कुछ बढ़िया चल रहा था। 2014-15 के बीच टूर्नामेंट के दौरान संध्या जाती है उदयपुर। वहां पर इसकी मुलाकात हुई हनुमान प्रसाद जाट यानी कि जैक से। उस दौरान संध्या शादीशुदा थी और साथ में तीन बच्चों की मां भी थी। वहीं जैक संध्या से 10 साल छोटा था और इसकी शादी भी नहीं हुई थी। यह आदमी उदयपुर में बीपीईडी का कोर्स कर रहा था, यानी कि बैचलर ऑफ फिजिकल एजुकेशन का। ऐसे कोर्स की वजह से इसका ऐसे कई टूर्नामेंट्स में आना जाना हुआ करता था। तो ऐसे करके संध्या और जैक उदयपुर में मिलते हैं। इनमें दोस्ती हुई और धीरे धीरे इनकी दोस्ती प्यार में बदल चुकी थी। इनका अनैतिक संबंध शुरू हो चुका था। जैक कभी कभी अलवर आया करता था। वैसे इसका यहाँ एक दोस्त था मट्टू सरकार, जो कि अलवर डिस्ट्रिक्ट के लक्ष्मण तहसील में बारडमो गांव का रहने वाला था। जैक इसी से मिलने के बहाने अलवर आया करता था और संध्या से मिला करता था। संध्या भी टाइक्वांडो की ट्रेनिंग लेने के बहाने जैक से मिलने के लिए जाया करती थी। कई कई दिनों तक ये दोस्त के घर पर ही रुकते थे, इधर उधर घूमने फिरने जाते थे। ऐसे इनका सब कुछ चल रहा था। मगर ये एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर कितने दिनों तक छिप सकता था। फोन पर भी इनकी बातचीत होती रहती थी। तो संध्या का बड़ा बेटा अमन जो था, वो अब समझदार हो चुका था। इसे अपने माँ के फोन से सारी सच्चाई पता चल चुकी थी। अमन ने सारी चीजें अपने पिता बनवारी लाल को बताई और बनवारी लाल संध्या के साथ लड़ाई झगड़ा करते हैं, इसे बाहर जाने से रोकने टोकने लगे, इसके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगा दिए थे। अगर एक बच्चे को अपनी माँ के बारे में पता चले वो भी ये सब कुछ, तो वो उसके ऊपर क्या बीतेगी। अब यहाँ ये भी अपनी माँ को रोकने टोकने लगा। पिता ने तो कई बार माँ पर हाथ भी उठा दिया था और जब संध्या घर से बाहर निकलने लगी, टाइक्वांडो सीख लिया, तो ये थोड़ा सा घमंड करने लग गई थी और अपने घर में ये धौंस जमाने लगी थी। और हर घर में कोई ना कोई ऐसा मेंबर होता है जो घर में धौंस जमाता है। यहाँ पर संध्या थी, लेकिन अब इसका पति और बड़ा बेटा इसका विरोध करने लगे कि उस आदमी से दूर रहो। मगर संध्या तो जैक से शादी करना चाहती थी, उसके साथ जीवन बिताना चाहती थी। अब ये छिप छुप कर जैक से फोन पर बात करने लगी। मिलना तो यहाँ मुश्किल हो ही चुका था। घटना से तीन महीने पहले संध्या ने जैक से कहा कि इसके पति और बड़े बेटे को रास्ते से हटाना चाहिए। शुरू में तो जैक ऐसा करने से मना कर देता है, फिर ये भी संध्या को पसंद करता था, शादी करना चाहता था, इसीलिए ये आगे मान जाता है, मान जाता है। अब ये दोनों मिलकर प्लानिंग शुरू करते हैं। कत्ल से करीब दो महीने पहले जैक ने दो फर्जी सिम खरीदे, एक सिम खुद रखा और एक संध्या को दिया। अब ये इसी पर बात किया करते थे, आपस में प्लानिंग किया करते थे। इन्हें पता था कि ये काम दो लोगों के बस का है ही नहीं। फिर जैक ने दीपक नाम के एक लड़के को पकड़ा जो कि पैसों के लिए कत्ल कर सकता था। फिर दीपक ने अपने ममेरे भाई कपिल को भी इसमें शामिल किया। तीन हजार रुपए में दो कत्ल की बात फिक्स हो चुकी थी। वैसे तो इस कत्ल से पहले भी संध्या ने कई बार अपने पति और बड़े बेटे को रास्ते से हटाने की कोशिश की थी, लेकिन तब ये नाकामयाब रही थी। दो अक्टूबर को कत्ल का दिन चुना गया। दो तीन दिन पहले तीस सितंबर को जैक ने ऑनलाइन एक चाकू मंगाया जो कि कसाई लोग यूज करते हैं। एक चाकू तो ऑनलाइन आया और दूसरा चाकू मार्केट से खरीदा गया। साथ में सर्जिकल ग्लव्स भी खरीदे गए ताकि कत्ल करते टाइम कोई भी फिंगरप्रिंट ना छूट जाए। जैक ने बहुत सारी नींद की गोलियां खरीदी और संध्या को दे दी। अब दिन आया दो अक्टूबर का। संध्या ने डिनर तैयार किया, साथ में चटनी और दही का रायता भी बनाया। सभी नींद की गोलियों को पीस कर रायते और चटनी में मिला देती है। मिलाते हुए इसकी बहन और या फिर देवरानी कहें कविता वो देख लेती है। इसने अपनी बहन से पूछा कि ये क्या कर रही है, क्या मिला रही हो इसमें। संध्या तो घर में धौंस दिखाती ही थी, तो इसीलिए इसने कविता को डांट फटकार कर वहीं चुप करवा दिया। इसके बाद सभी लोग खाना खाते हैं, रायता और चटनी साथ में खाते हैं। और उस दिन बड़े बेटे अमन की तबीयत ठीक नहीं थी तो इसने रात को खाना खाया ही नहीं। यही कारण था कत्ल के टाइम पर यह जग गया और उन लोगों का विरोध करने लगा था। खैर, अगर खाना खाने के बाद पूरे परिवार को नींद आने लगी, सभी लोग अपने अपने रूम में सोने के लिए चले गए। लेकिन बड़े बेटे अमन को नींद नहीं आ रही थी जिसने खाना नहीं खाया। फिर भी ये कमरे में जाकर लेट गया। जाहिर सी बात है कि संध्या ने भी रायता और चटनी बिल्कुल नहीं खाई होगी। अब सबके सोने के बाद नौ चौवालीस पर संध्या अपने प्रेमी जैक को कॉल करती है। जैक पहले उदयपुर से आकर दोस्त मट्टू सरकार के घर पर आकर रुका हुआ था। मालाखेड़ा से कपिल और दीपक भी आ चुके थे। अब ये तीनों लोग संध्या के घर पर पहुंचते हैं। टाइम था साढ़े दस बजे के आसपास का। छत के दरवाजे के पास संध्या खड़ी हुई थी। इसने आंखों से इशारा किया कि घर पर अब सभी लोग सो चुके हैं, लेकिन ये लोग इस टाइम पर रेकी करने के लिए आए थे। ये सब देखने के लिए आए थे कि मोहल्ले में कोई जगह हुआ है या फिर नहीं। और इसके बाद ये लोग वहां से निकले, कोई रेलवे स्टेशन के पास गया, कोई खाली जगह पर जाकर अब सिर्फ वेट करने लगा आधी रात होने का। एक बजे के आसपास ये लोग अब संध्या के घर पर पहुंचे। संध्या बाहर दरवाजे पर ही खड़ी हुई थी, इनका वेट कर रही थी। जब ये लोग वहां पहुंचे, संध्या ने मेन दरवाजे को खोला और इसने कहा कि ये यहाँ पर पहरा देगी, तुम लोग जाओ अपना काम कर दो। यहाँ जैक और इसके साथ ही ग्राउंड फ्लोर के उस रूम में गए जहां पर बनवारी लाल, उसका बड़ा बेटा और अमन सो रहे थे। ये बेड पर थे और जमीन पर तीन बच्चे सोए हुए थे, हैप्पी, अजू और निक्की। अब यहाँ संध्या भी दरवाजे को अंदर से बंद करके वहां ग्राउंड फ्लोर पर ही उस कमरे में चली गई। सबसे पहले इन लोगों ने बनवारी लाल के गले पर चाकू चलाया, फिर वो जो दो किराए के दो कातिल थे उन्होंने बनवारी लाल के दोनों हाथों को पकड़ा। संध्या ने अपने पति का पैर पकड़ा और इसके बाद जैक ने बनवारी लाल पर कई ताबड़तोड़ वार कर दिए ताकि बचने की संभावना एकदम ना के बराबर हो। इससे थोड़ा बहुत शोर हुआ और बड़ा बेटा अमन जग चुका था, क्योंकि उसने खाना तो खाया नहीं था, तो इसीलिए वो बेहोशी की हालत में भी नहीं था। वो उठा और उसने ये सारी घटना अपनी आंखों से देखी कैसे उसकी माँ और कुछ लोग मिलकर उसके पिता को मार रहे हैं। और जैसे ही ये चिल्लाने वाला था, एक कातिल ने इसका मुंह पकड़ा और इसे बेड पर ही दबाए रखा और इसे भी वहीं पर खत्म कर दिया। हाँ, इसने भी बहुत बार अपना विरोध किया, खुद को बचाने की कोशिश की, लेकिन फिर जैक ने इसे भी मार डाला। और जो जैक था और इसके साथ दो जो सुपारी के कातिल थे उन्हें भी थोड़ी बहुत चोट आई थी। अब इन्हें यह था कि उन बाकी तीन लड़कों का क्या करेंगे, इनका कत्ल करने का प्लान तो ये बनाकर ही नहीं आए थे। फिर जब संध्या यहाँ ये सोचने लगी कि वो जैक से शादी ही कर लेगी तो इन बच्चों का क्या होगा, कौन इन्हें संभालेगा, तो इसीलिए जैक ने हैप्पी और अज्जू को भी खत्म कर दिया। फिर जो भतीजा था उन्होंने सोचा कि अगर ये बच गया, कुछ रह गया तो फिर दिक्कत हो जाएगी, इसे भी निपटा दो। इन्होंने यहाँ भतीजे को भी निपटा दिया। इसके बाद संध्या अपने स्कूटी की चाबी जैक को देती है। किराए के कातिलों को वहीं पर उस टाइम तीन हजार रुपए दिए गए। फिर ये तीनों स्कूटी से निकल जाते हैं। इधर संध्या ने खुद को साफ सुथरा किया, फर्स्ट फ्लोर पर अपने कमरे में गई और आराम से सोने लगी। और सुबह होने का अब ये सिर्फ इंतजार करने लगी थी कब सुबह होगी और ये अपना ड्रामा शुरू करेगी। इधर ये तीनों स्कूटी से रेलवे स्टेशन पर पहुंचे। जैक वहीं पर ही उतरा और बाकी के दोनों कातिल स्कूटी से मंडी मोड़ पर आए, जहां पर एक कैमरे में वो कैद हो चुके थे। वहीं पर, जो कि मैंने आपको पहले बताया, वहां एक टंकी थी, उन्होंने अपने हाथ पैर मुंह धोया और साइड में एक दीवार के सहारे स्कूटी को खड़ा किया और एक ऑटो से अपने अपने गांव चले गए। जैक भी वो उदयपुर निकलने वाला था, लेकिन उस टाइम की वहां कोई भी ट्रेन नहीं थी। फिर ये ऑटो से राजगढ़ रेलवे स्टेशन पहुंचा, वहां से भी इसे कोई ट्रेन नहीं मिली। फिर ये ऑटो से बांदीकुई रेलवे स्टेशन पर पहुंचा। धीरे धीरे अब सुबह हो रही थी। यहां से उदयपुर के लिए इसे ट्रेन मिली और ये वापस उदयपुर चला गया। राजगढ़ रेलवे स्टेशन के पास ही एक नाला था, वहीं पर इसने अपना चाकू फेंक दिया, जिसे पुलिस वाले बाद में बरामद कर लेते हैं। जांच में पता चला कि दोनों सुपारी के कातिल दीपक और कपिल नाबालिग है। इन पर जुवेनाइल कोर्ट में case चलता है और जो संध्या शर्मा और हनुमान प्रसाद का case additional session and court में शुरू हुआ। इन पर करीब छह सालों तक मुकदमा चला, जिसमें सत्तर विटनेस, तीन सौ उनहत्तर डॉक्यूमेंट्स, सत्तर आर्टिकल पेश किए गए। 21 मार्च 2023 को एडीजी कोर्ट टू ने अपना फैसला सुनाया। जैक और संध्या पर लगे आईपीसी धारा 302, 201, 120 बी एंड 460 ये कोर्ट में साबित हो चुके थे। इन पर कोर्ट ने उम्र कैद की सजा सुना दी और 50-50 हजार रुपए का जुर्माना भी लगाया। कुछ वकीलों का यहां पर यह कहना था कि ये case rarest of rarest case की कैटेगरी में आ रहा था। जिस तरह से एक पत्नी ने, एक मां ने, एक बड़ी मां ने अपने पति, तीनों बच्चों और भतीजे का कत्ल करवा दिया, उसे फांसी होनी चाहिए। ये बात भी उठी कि ठीक तरीके से पुलिस वालों ने एक तो इन्वेस्टिगेशन नहीं की और दूसरा वकील ने ठीक तरीके से इस case को कोर्ट में पेश नहीं किया। कोर्ट भी सबूतों और गवाहों के आधार पर फैसला सुनाती है, तो लोअर कोर्ट के फैसले को हाई कोर्ट में चैलेंज किया गया। उधर नाबालिग कातिलों का मुकदमा भी चल रहा है, तो अभी भी ये case अभी अधूरा है कि यहां पर उन्हें फांसी दी जाएगी कि उम्र कैद की सजा बरकरार रहेगी। जो भी कुछ होगा आप लोगों को कमेंट में या फिर नेक्स्ट स्टोरी की स्टार्टिंग में बता दिया जाएगा। तो ये थी पूरी कहानी शर्मा फैमिली की, जिसमें पांच लोग इतनी बेरहमी से मारे गए। तो आप लोगों का इस स्टोरी के बारे में क्या कहना है मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। और अगर आज आप इस Night Files podcast चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ में नोटिफिकेशन बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा। मेरी Instagram आईडी आप लोगों की स्क्रीन के ऊपर है, इसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, जाइए और जल्दी से Instagram आईडी को फॉलो कर लीजिए। खैर, पिछले का shout out at the rate Darshu Baria and at the rate Abita Froza को। Comment pick me to get a shout out in next video. मिलते हैं ऐसी ही एक और चौंका देने वाली इंटरेस्टिंग स्टोरी के साथ।